Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज के वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि आप राखी पर श्रवण कुमार कैसे मांडें और उनकी पूजा किस प्रकार से करें। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कई लोगों के यहाँ सून बनाए जाते हैं, सून पूजे जाते हैं, और वैसे ही कई लोगों के यहाँ पर श्रवण कुमार जी बनाकर पूजे जाते हैं। तो वो आप कैसे बनाएंगे ये मैं आपको बता रही हूँ। श्रवण कुमार जी आप डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल से बना सकते हैं, कागज़ पर भी बना सकते हैं, डायरेक्ट दीवार पर गेरू से भी बना सकते हैं। तो ये सेम जो मैं दीवार पर बना रही हूँ, ये आप स्केच पेन की हेल्प से, पेंसिल की हेल्प से, रोली की हेल्प से कागज़ पे भी बना सकते हैं। तो जो तरह तरह के डिज़ाइंस मैंने श्रवण कुमार जी के बनाने सिखाए हैं, उस प्लेलिस्ट, उस वीडियो का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। साथ ही साथ वीडियो के को अंत तक देखेंगे आप तो लास्ट में भी आपको वो वीडियो दिख जाएगा, आप वहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो ये देखिए, इस बार मैं ये डिज़ाइन के श्रवण कुमार जी आपको बनाकर दिखा रही हूँ। सून की पूजा की विधि और श्रवण कुमार जी की पूजा की विधि सेम ही होती है, बस कई जगहों पर सून बनाए जाते हैं और कई जगहों पर श्रवण कुमार जी बनाए जाते हैं। तो ये देखिए, मैंने बस आप एक सर्कल बना लीजिए, उनके नीचे ट्रायंगल बना दीजिए और फिर दोनों तरफ लाइन खींचकर कैसे भी तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हैं। तरह तरह के तरीकों से आप श्रवण कुमार जी बना सकते हैं। तो सर पर भी हम थोड़ी डिज़ाइन बना देंगे, हाथों पर भी डिज़ाइन बनाया है हमने। तो इसी तरीके से गेरू से आप श्रवण कुमार जी बना सकते हैं। नीचे आप पहले चूना लगा लें और या फिर खड़िया, और उसके ऊपर आप अपने श्रवण कुमार जी बनाएं। अब मैं ये बता देती हूँ आपको कि श्रवण कुमार जी की पूजा के लिए जो आपको सामान लगेगा वो क्या लगेगा। तो जो सून पूजने के लिए हमें सामान चाहिए होता है, वही सामान हमें श्रवण कुमार जी पूजने के लिए भी चाहिए होता है। तो आपके यहाँ जो भी प्रसाद बनता हो, खीर, गुड़, चीनी, जवों की खीर या जिस भी चीज़ से आपके यहाँ श्रवण कुमार जी जिमाए जाते हो, वही चीज़ आप ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर बाउंड्री भी बना रही हूँ ताकि ये थोड़ा सा और नीट लगे। आप जैसे बनाना चाहें वैसे बना सकते हैं अपने परिवार के ट्रेडिशन के हिसाब से। तो ये देखिए, हमने श्रवण कुमार जी के आजू बाजू एक बॉर्डर भी बना लिया है। अब पूजा के लिए सबसे पहले आप जल का छींटा दें। राखी पूर्णिमा पे यानी राखी के दिन कोई भी शुभ मुहूर्त में आप ये पूजा कर सकते हैं। इसके बाद रोली लगाएंगे, चावल लगाएंगे, मतलब रोली और चावल से चिरचेंगे। इसके बाद मैंने पूड़ी, मोली और जवों की खीर एक साथ तीनों चीज़ें लेकर आपको लगानी होती है। मोली की जगह पर आप जो पूजा वाली राखी आती हैं वो भी ले सकते हैं। तो जो दोनों में से कुछ भी लिया जा सकता है। इसके बाद धूप दिखा दें। तो इसी प्रकार से आपकी श्रवण कुमार जी की पूजा कंप्लीट हो जाएगी। Thank you very much. Like, subscribe और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thank you.